Hello everyone, good evening, नमस्ते एंड जय श्री कृष्णा। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, सुरक्षित होंगे। और आप सभी का स्वागत है मेरे एक न्यू व्लॉग वीडियो में। और आज कई दिनों के बाद व्लॉग डाल रही हूँ, तो I hope आप सभी इसको अपना उसी तरीके से प्यार और सपोर्ट देंगे, क्योंकि तीन चार दिनों से मैं बिज़ी थी। और ये मेरे मायके का लास्ट ब्लॉग है, सोच लीजिए लास्ट ही है, क्योंकि आज मेरा आखिरी दिन है यहाँ पे। और इतने टाइम का पता नहीं चला कब कहाँ कैसे निकल गया। शाम का समय रखा, पाँच साढ़े पाँच बज रहे थे। और जब मेरे जाने की बात होती है ना आ, कि जिस किसी को जो लगता हो मैं नहीं जानती, लेकिन मैं इमोशनल हो जाती हूँ। मुझे सच में दुख होता है, और दुख इस चीज़ का नहीं है कि मेरे लिए कोई जैसे ससुराल में दुख है या कुछ है, लेकिन मुझे मेरे मम्मी पापा से दूर जाने में सही बताऊँ बहुत तकलीफ़ होती है। तो बस तब से रह रहे थे कुछ नहीं, लेकिन जब ऐसी बात चलने लग गई जाने की और सामान वगैरह रखने का नंबर आया, तो मैं पता नहीं क्यों खुद पर कंट्रोल नहीं कर पाती हूँ, तो थोड़ा सा इमोशनल हो गई थी। तो कपड़े वगैरह रखने लग गई थी। पहले तो मैं सोची थी कपड़े रख लेती हूँ, तो थोड़ा बहुत देख दाख के रख दिए, फिर हो रहा था मुझे लेट खाना बनाने के लिए। तो यहाँ पे देखिए काफ़ी सारी स्टफिंग रखी है आलू की, और ये लौकी के जो दिन सुबह के टाइम मैंने दोपहर में पराठे बनाए थे, तो कुछ तो, और देखिए एकदम आग ऐसी लगी इसमें, बस सोचिए मेरी तो जान निकल गई थी ऐसे तेल ने ना इसमें आग पकड़ ली थी। तो बस मिर्ची और करौंदा ये मैंने छोंक दिए, क्योंकि अब भी मैं पराठे ही बनाऊंगी, कुछ सादा बना दूंगी, कुछ इसमें से भर के बना दूंगी, तो इससे फिर खा लेंगे पराठे। तो सब्जी मैंने कोई नहीं बनाई थी, बस वही बनाए थे मिर्ची और करौंदा जो थे। और फिर खाना पीना खाने लग गए, बातें चीतों में हो ही जाता है। व्लॉग भी मैंने जैसे तैसे करके थोड़ा बहुत बनाया था, और कई दिनों के बाद आपके पास ये पहुंच रहा है। मैं घर से आ गई हूँ उसके बाद, और मैं इसको दूध को ना चेक कर रही थी, क्यों दूध आजकल सुबह का दूध खट्टा हो जाता है। लोगों के लिए मैंने दूध वगैरह कर दिया था, और ऊपर ऊपर से क्या करते हैं, जो मलाई वगैरह होती है उसे जो जमाने वाला होता है उसमें डाल देते हैं, और नीचे का जो दूध होता है पी लेते हैं, क्योंकि जितना भी घी होता है ऊपर में ही ज़्यादा होता है। वैसे भी बच्चे मलाई खाते नहीं हैं, सबसे बड़ी कुछ ये भी बात हो जाती है। तो फिर उसके बाद सुबह का समय हो रहा था, और सुबह तो मैं आज पाँच बजे ही उठ गई थी जाने के चक्कर में, और यहाँ बना रही थी मैं पापा जी के लिए खाना, क्योंकि पापा जी ड्यूटी जा रहे थे आज, तो बस रोटियां सेक रही थी यहाँ, और वो दोनों टाइम का ले जाते हैं खाना। दूसरे दिन आते हैं ना तो सुबह शाम का घर से ही ले जाते हैं, रोटी बनाने में फिर दिक्कत होगी, कैसे बनाएंगे खुद से, तो सुबह की रोटी को ही शाम को खा लेते हैं। तो अभी उनका टिफ़िन वगैरह लगा के पैक कर देंगे। तो बस यहाँ पे रोटियाँ सिक गई हैं, और इतनी गर्मी हो रखी है ना, देखिए पसीने में आप देख ही सकते हैं। सुबह से पाँच बजे से ही उठने के बाद ये सोच लीजिए मैं किचन में ही लगी हुई हूँ, क्योंकि चाय वगैरह बनाई, दूध चलाया, काफ़ी सारे काम थे जो किचन ही किचन के थे।
खाना पीना बनाए। अब यहाँ पे भून रही थी मैं सूजी, क्योंकि बच्चों को लग रही थी सूजी के हलवे की, इनको खाना था। तो फिर मम्मी बोली, बच्चे बोल रहे हैं तो बनाई दे। तो फिर मैंने बनाया था सूजी का हलवा और हलवा बना के मैंने इसमें थाली में रख दिया है। तो बस खाना पीना अगर कोई खाएगा तो बना दूँगी। आटा तो लगा हुआ रखा है, सारी चीज़ें तैयार रखी हैं। और यहाँ पे मैं बस कपड़े पैक कर ले रही हूँ। मैं बता रही थी ना, रात को मुझे थोड़ा सा मतलब थक भी गई थी। कल क्या हुआ था ना कि दिन के टाइम मशीन रखी थी और दिन के टाइम में दो ब्लाउज़ सिले थे, तो फिर मेरी कमर इतना दर्द कर रही थी ना, रात को मैं पैकिंग कर ही नहीं पाई थी। तो बस अब रख लेती हूँ जो भी कपड़े हैं, जितने भी सारे बचे हुए हैं बच्चों के डेली यूज़ के हैं। और बच्चे नहाएंगे धोएंगे और सुबह का अभी आठ बज गए थे और भाई बोल रहा था कि अभी तक तैयार नहीं हुई। तो मैं बोली इतना करते करते सुबह के टाइम इतना जल्दी हो ही नहीं पाता है, कितना भी जल्दी कर लीजिए देखिए हो नहीं पाता है। और ये चीज़ ना मुझे मतलब मेरे हाथ पैर वही है ना, एक तो चलते नहीं है बहुत, क्योंकि जब बच्चों की पढ़ाई नहीं होती थी ना तो तब मन करे तब आ जाओ, लेकिन आजकल क्या है बच्चों का स्कूल चलता है तो फिर न तो कोई आ पाता है, न किसी का आने का मन भी चाहे फिर भी नहीं आ पाता है बच्चों की पढ़ाई की वजह से। तो इसीलिए मुझे बड़ा बेकार लग रहा था कि पता नहीं अब की बार जाने के बाद कब आना होगा कब नहीं होगा, कुछ पता नहीं। तो इसीलिए मुझसे काम और भी जल्दी जल्दी नहीं हो रहा था। जब जा यहाँ से जाने की बात आती है तो हाथ पर काम काम कम ही करते हैं, सच बताऊँ मेरे तो, क्योंकि ये चीज़ें जो समझ जो मेरी तरह लेडीज़ है ना वो आराम से समझ सकती हैं कि इन चीज़ों की मतलब आ, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो बोली नहीं जाती हैं, बस लोग समझ ही सकते हैं कि क्या फीलिंग्स होती हैं। तो ये सारे कपड़े थे जो कि ओढ़ने बिछाने वाले थे, तो मम्मी तो मना कर रही थी, मैं बोली नहीं चलिए मैं धुलवा देती हूँ, क्योंकि मम्मी के हाथ में थोड़ी सी दिक्कत रहती है, दर्द रहता है हाथ में। और ये बिस्तर के कपड़े हैं बहुत मोटे मोटे, तो बस इनको मैं पीट दूँगी। अभी तो इनको भिगो के रख दे रही हूँ। और क्या है ना, बच्चे देखिए ज़्यादा छोटे तो नहीं है मेरे, पर लेकिन फिर भी बच्चे कभी कभार कभी कभार जैसे टॉयलेट वगैरह कभी कर ही देते हैं, तो फिर वैसे तो नहीं करते, पर फिर भी ये सब बताने में क्या शर्म वाली बात है, बच्चे हैं तो कभी का हो ही जाता है। इसीलिए मैं बिस्तर धुलवा रही थी। और यहाँ पे मम्मी बस अपना हाँ बक्सा खोल के बैठी हैं, क्योंकि माँ तो माँ ही होती है। ये बोल रही हैं इसमें से ये चीज़ ले जा वो ले जा, मतलब अपना ही कुछ सा दिखा रही हैं साड़ी वाड़ी वगैरह कि ये ले जा। मैं बोली मैं क्या करूँगी, मैं नहीं ले जा रही। तो फिर उसके बाद मैं लग गई थी यहाँ पे घर को धोने के लिए। बच्चे नहा धो के हो चुके हैं तैयारी होने, बस कपड़े पहनना बाकी है, नहा धो लिए बच्चे। और यहाँ से धुलाई करने के बाद बस मैं भी कपड़े धोऊंगी, कपड़े धो के नहा लूँगी और हो जाएंगे तैयार जाने के लिए।
और अभी लास्ट बार आप मेरा घर और ये देख रहे हो, अभी पता नहीं फिर मैं कब आऊँगी, मुझे भी नहीं पता ये चीज़ तो। तो बस यहाँ पे जो मोटे कपड़े थे ना, वो मैंने ले लिए और यहाँ सुबह से भिगो के रखे थे, दो तीन घंटे भिगो के रख दिए। अब इनको इसे डंडे से पीट पीट के धो दूँगी। और मम्मी बहुत मना कर रही थी कि तू रहने दे, मैं कल धो दूँगी, कल परसों धो दूँगी मैं, लेकिन उनके हाथ में काफ़ी दर्द रहता है, इस वजह से मैं सोची चलिए नहीं धुलवा जाती हूँ मैं। तो बस यहाँ कपड़े वगैरह धो के और तैयार हो लेते हैं। और लास्ट ही व्लॉग है ये मेरा यहाँ का, और फिर मिलूँगी मैं आपको नेक्स्ट जो मेरा यहाँ से जाने का व्लॉग होगा। I hope बहुत छोटा सा वीडियो है आज का, लेकिन आप सभी को पसंद आया होगा। तो फिर मिलती हूँ नेक्स्ट एक अच्छे से वीडियो ब्लॉग के साथ में। वीडियो अगर ज़रा सा भी पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पर न्यू आते हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.